और अपनी बात ज्यादा लंबी ना कहते हुए खाली इतनी बात कहना चाहूंगा कि व्यक्दी का जीवन कुछ लक्षों के लिए समर्भी तो होना चाहिए और बाबा साहिब चार्ट कमबेटकर का एक पैगाम वो क्या कि विद्वान बनो और चरित्रवान बनो साथ्यो मेरे बच्चो अपने जीवन में जो पुत्य ने कहा था कि प्रज्यामान बनो और शीलवान बनो उसको पुत्य ने अपनी भाषा में कहा कि चरित्रवान बनो और विद्वान बनो उन्होंने अपनी पत्नी दूसरी पत्नी सवीताम्बेट कर पर ये पत्न लिखा था और उसमें लिखा था ए शारूर उसको शारूर कहते थे ए शारूर मुझसे इस देश के बड़े बड़े नेता अगर ठराते हैं तो मेरी सिख्षा के कारण नहीं, मेरी डिग्रियों के कारण नहीं, मेरी चरिक के कारण थबड़ाते हैं और विखार कराओ, इसलिए विखार कराओ, कि बाबा साहिब डाउट कमेट कर जैसा व्यक्ती जो इसने देश के बड़े कुछले समात पे पैदा हुआ था वो पहला व्यक्ती था जो हसाल समुन्दर बार ठाकर जो वियाजी सबसे परफोट सब्बार अले है जो जी सब्बार के सीने पर ताद अलके का था का था कि वो दिल लड़ गए जब तुमारा हुकूमत चलती थी और हम उसे बारने को अभी सब्बार के मगर जब तुम इस देश में आये थे हमें कुए पर नहीं चड़ने दिया जाता था आपके सासल कान में भी नहीं चड़ने दिया जाता हमें पहले आप से पहले स्कूल में नहीं चाने दिया जाता था अब आप आ गए वो आपके समय में भी नहीं जाने दिया जाता हमारे उपर के त्री भी यंद्धर नाएं पहले मौजूद थी आज भी वह समोजूद है मगर याद रखो कि वह दिल लग गए जब हम उसको माते थे और हम उसको माते थे साथियों बाबा साहिब डांट कमबेट करना होके तो इस देश को पर आजाद ही नसीब नहीं अगर ये देश आजाद की साथ ले रहा है तो बाबा साहिब डांट कमबेट करके कारण इसलिए मैं कह रहा हूँ कि बाबा साहिब डार्ट कम्मेट करकी संसार इमामगार संसार है ये जो हमारे सामने फेमराव बैंडे है अरे इनके पास तो इस सबसे बड़ा पदर ये बाबा साहब के पोके है इने क्या पदर चाहिए तुन साथियों जितने बाला साइल डाम कमेट करकी संसा पर ढूंक रहे हैं उनको याद रखना वो मिश्वरी लोग नहीं हैं उनको कौांदों बन से कोई मतलब नहीं हमारी समस्याओं से कोई मतलब नहीं उनका मतलब है तो एक मतलब है कि मतलब बैटो और फिर अपने रिष्चेकारों से कोई मैं पत्धार हूँ मैं सेटी हूँ अबे सेटी पढ़ने के बाद तो ने क्या क्या वो बता दे अजख्ष पढ़ने के बाद तो ने क्या क्या वो बता दे ऐसा बताने वाले कोद कम मिलेंगे इसलिए जो पजलों जो कहें जो समार के भूखे हैं वो संस्थाइट तोड रहे हैं वो संस्थाओं तोड़ने बखरों इतरा अधिक हो गया है अब हम कहते हैं कि अब हम जितने टूट चूटे थे तूट चूटोगे तो दुबारा से वाफिस खड़े होने की उम्मीद निक अधिक हतम हो जाएगी या इतनी भी लोग पेड़े हैं पोजे घंते हैं एक पहगाम पहुचाओ गल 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 तक पहगाम पहुचाओ परिपताजी ने मुझसे कहा था निकाल था तूट अपनी मजी से भांके मोगता समा से जुड़ा है मैंने नहीं उससे कार्मा जुड़न अधिक साथ तो उसलू मैंड़कों से परिशान था तो किसी की परिशानी का इमाराण बदबना शाथ की सुरूब बहुत मासवा की शर्म में आया था मेरे उचलिक पर कोई दाब नहीं है आग भी मैं भांके बहुत मासवा की शर्म में हूँ मैं इस संच्छत का राष्ट उ यदि मैं राष्टे उपादेश ना भी नहूँ बगर पतके भी मैं इस संसागी उसी परकार सेवा दरूगा जैसे किस सब्दब उख्या की बगर पतके सेवा कश्ता हूँ मगर साथ को एक अनमान मिरा रहे जो उससे कोई शीन में भी सकता वो यह है जब भी मैं मरूगा तो तेक अंध कि 30 फुसायक अफ इंडीया की कखत के साथ ऐसे आरे संकंथ मैंने कधिन आएं कि इस संठतों तो बाबा सहिब डार्ट कंबेट करके संठत को बाबा सहिब डार्ट कंबेट करके संठत tari का की यह तो अगर बचा सकते मैं तो बावा साहिब डार कम्पेंटर के सच्ची सब्कूत बरा सुखने है ओरने तो भईयाँ आपको बता ही है भेरियों के भी तो भेर को तीक्ती खुशी हुई है उन सबसे साथ भावन रहना, सतर करहना, जागते रहना अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सबस्क्राइब नहीं किया है तो सबस्क्राइब करें और घंजी का बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूले ताकि सबी लेटेस्ट खबरे पहुंच सकें आप पे सबसे पहले